ये नेट फैब्रिक के टुकड़े मैंने बड़ी मेहनत से ढूंढ के निकाले हैं कतरन से, जो सिलाई के बाद बचती है और तब तक divya टपक जाती है, बोल रही मैं इससे कुछ बनाऊंगी। तो इसने इस फैब्रिक के बीचों बीच में टांका लगा के धागा खींच लिया, फिर इसी धागे को इसके ऊपर लपेट के बिल्कुल पॉम पॉम बनाते हैं ना वैसे ही इसको बनाया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को काट लिया। तो इस तरह सुंदर सुंदर फ्लावर बन जाएंगे। अब मुझे भी पार्टिसिपेट करना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे फूल बनाने और इतने divya से बनेंगे नहीं। और फिर मैंने ये चड्डी के design के दो पार्ट बनाए हैं, मतलब हम bag, purse या फिर हैंड बनाने वाले हैं। इसके साइड में ये लेस लगाएंगे, तो मैंने लेस के भी अस्तर लगा दिया ताकि लेस पे सिलाई ज़्यादा ना आए। और इस तरह पहले हम अपना bag कंप्लीट कर लेते हैं, फिर design करेंगे भाई साहब। तो ये अपना bag कंप्लीट हो गया। एक तरफ से जो सिंपल है ना वहीं पे हम फ्लावर लगाएंगे। और हाँ, पूरी की पूरी फ्लावर से एक आउटफिट बनाने वाली हूँ, तो आपको कमेंट करके बताना ही पड़ेगा आउटफिट क्या बनाऊँ, थोड़ा टाइम लग सकता है। अब इसके हैंडल लगाते हैं, तो ये वाले मैंने हैंडल बना दिया। आपको bag बढ़िया लगा है तो फिर video को लाइक तो करना ही पड़ेगा। आप चाहो तो हार्ट वार्ट सब कुछ दे देना और ghamu saran चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय।